नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो chemcon speciality chemicals limited share में हमें लगातार एक डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में हमें लगातार गिरावट ही देखने को मिली है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ chemcon share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में हमारे रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो इस शेयर में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है फोर ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का लेवल। दोस्तों, ये लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है क्योंकि पहले आप देखो इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम सपोर्ट लिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर ने कई बार इसी जोन में सपोर्ट लिया था, पर अब ये शेयर इस जोन के नीचे आ गया है। तो ये जो सपोर्ट था, ये सपोर्ट अब इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलरेडी ये शेयर रेजिस्टेंस फेस कर चुका है, इसलिए 427 के ऊपर अगर ये शेयर जाता है तो इस शेयर में हमें अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। जो दूसरा रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है फोर एटी टू रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देखो पहले भी ये शेयर रेजिस्टेंस फेस कर चुका है इस जोन में। दोस्तों, अगर बात आती है इस शेयर में हमारे सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो chemcon share में जो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है वो है फोर हंड्रेड रुपीज़ से लेके थ्री नाइन्टी फाइव रुपीज़ का जोन। दोस्तों हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जितना भी पूरा एरिया है, ये एरिया इस शेयर के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है क्योंकि दोस्तों आईपीओ के लिस्ट होने के तुरंत बाद इस शेयर में हमें एक भयंकर क्रैश देखने को मिला था, तभी इस शेयर ने इसी जोन में सपोर्ट लिया। यहाँ पर आप देख सकते हो इसी जोन में इस शेयर ने सपोर्ट लिया, उसके बाद छोटी सी तेज़ी आई, फिर वापस जब गिरावट आई तब वापस इस शेयर ने इस जोन में सपोर्ट लिया, फिर वापस तेज़ी आई। यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसा पहले इस शेयर ने कई बार किया है और अभी भी जब लगातार गिरावट चल रही है तो मुझे लगता है ये शेयर इस जोन में सपोर्ट लेके हमें एक अच्छा उछाल दिखाएगा। दोस्तों आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को अप्लाई करूँगा। जो पहला इंडिकेटर है मेरा वो है एमएसीडी और दूसरा इंडिकेटर है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स मतलब आरएसआई। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो आरएसआई इंडिकेटर है उसका अभी करंट वैल्यू है थर्टी, मतलब हम कह सकते हैं कि आरएसआई ऑलमोस्ट अभी ओवर सोल्ड जोन में आ गया है। ओवर सोल्ड जोन का अर्थ ये रहता है कि शेयर में ऑलरेडी बहुत बिकवाली हो गई है और यहाँ से खरीदारी आ सकती है। अगर बात आती है आरएसआई की तो यहाँ पर आप देखो आरएसआई में भी लगातार डाउन ट्रेंड है, आरएसआई बहुत ज़्यादा बेरिश है। पर अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आरएसआई इतना गिर गया है कि यहाँ से तो रिवर्सल दिखाएगा।
और दोस्तों, अगर बात आती है एमएसीडी की तो यहाँ पर आप देखो एमएसीडी में नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे हैं, पर अच्छी बात यह है कि यहाँ पर एमएसीडी का हमें एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, अभी तो दोनों इंडिकेटर बेरिश है, पर जल्दी दोनों इंडिकेटर बुलिश हो सकते हैं। दोस्तों, अब बात आती है इस शेयर में खरीदारी करने की या फिर इस शेयर को अभी हमें सेल कर देना चाहिए, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो दोस्तों, मुझे लगता है अगर आप इस शेयर में ऑलरेडी एक बायर हो तो आप इस शेयर को अभी होल्ड करके चल सकते हो। दोस्तों, अगर ये शेयर 395 के नीचे क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा रिस्क बन सकता है। अगर ये शेयर 395 के नीचे क्लोजिंग देता है तो यहाँ पर एक रिस्क रहेगा, तो यहाँ पर आप 395 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो क्लोजिंग बेसिस पे। दोस्तों, उसके बाद अगर बात आती है खरीदारी करने की तो यहाँ पर आप देखो जो एक लगातार डाउन ट्रेंड चल रहा है, ये अगर हमें एक छोटा सा रिवर्सल देखने को मिलता है और अगर ये शेयर यहाँ पर 427 के ऊपर जाता है तो खरीदारी करने का अच्छा मौका रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको बाइंग करनी है तो यहाँ पर आप रिवर्सल का इंतज़ार करो, या फिर अगर ये शेयर 427 का लेवल ब्रेक करता है उसके बाद भी आप खरीद सकते हो। दोस्तों, ऐसे देखने जाए तो ये शेयर मुझे अभी भी बहुत ज़्यादा हम कैसे कह सकते हैं अंडर वैल्यूड या फिर फेयरली वैल्यूड है। केमिकल सेक्टर दोस्तों ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाईली वैल्यूड रहता है, पर केमिकल सेक्टर के कंपैरिजन में ये शेयर मुझे अंडर वैल्यूड दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों 427 के बाद खरीद सकते हो। अगर बात आती है टारगेट्स की तो यहाँ पर जो सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा 482 रुपीज़ का, दूसरा टारगेट रहेगा 520 रुपीज़ का, तीसरा टारगेट रहेगा 565 रुपीज़ का शॉर्ट टू मिड टर्म में। तो दोस्तों, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।